Vodafone idea इस पर करते हैं फोकस नंबर्स आने वाले हैं और रिसेंटली खबरों में भी था क्योंकि हमने देखा था यहाँ पर डेट टू इक्विटी कन्वर्जन भी हो गया था इनका जो ड्यूज थे आ, आ, सरकार को वो उन्होंने कन्वर्ट कर दिए बट नंबर्स कैसे रहेंगे? कुशल हमारे साथ तैयार बताने के लिए। कुशल थोड़ा तो ऑप्टिमिज्म बना है कंपनी के डेट कन्वर्जन के बाद बट क्या नतीजे कुछ अच्छा रिफ्लेक्ट करने वाले हैं?
नहीं दीपांशु और नतीजे से ज़्यादा मैं आपको ये बात कहूँ कि लव मी हेट मी भी इसका होने वाला था तो मैं तो हेट मी की कैटेगरी में ही आता क्योंकि <laughs> कहीं ना कहीं जिस तरह से नंबर्स मेरे को दिख रहे हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर ऑलमोस्ट फ्लैट है हार्डली वहाँ पर बदलाव आपको देखने को मिलेगा। आय के लिहाज से 10,614 करोड़ था इस बारी 10,650 करोड़ रुपए। यहाँ पर ये एक्सपेक्टेशन है क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर साथ ही कामकाजी मुनाफा एग्जैक्टली फ्लैट रहने का अनुमान है चार करोड़ रुपए पर। मार्जिन 38.5 परसेंट थर्टी एट पॉइंट सिक्स परसेंट ऐसे ही लेवल्स रह सकते हैं और साथ ही अगर आप घाटा देखें कंपनी का तो वो भी ऑलमोस्ट इक्वल लेवल पर हो सकता है कि आपको करीबन करीबन डेढ़ सौ करोड़ रुपए का घाटा यहाँ पर कम होता हुआ नजर आए। आरपू जहाँ तक बात है, ये एक थोड़ा सा अच्छा पॉजिटिव मूव हो सकता है। हालांकि अन्य कंपनियों ने भी दो से ढाई परसेंट के गेन्स हम एक्सपेक्ट करके चल रहे थे, तो यहाँ पर भी 2.3 परसेंट की गेन्स एक्सपेक्टेड है। एक सौ चौंतीस रुपये पर कंपनी अपना आरपू कर सकती है। तो एक चीज़ और आपको देखनी है कि यहाँ पर खासकर जो पूंजी निवेश पर हम लगातार कहते आ रहे हैं कि इनका अभी तक भी इस पर अपडेट नहीं आया है, तो फाइनली हो सकता है कि इस क्वार्टर में ये अपडेट आता हुआ दिखे, क्योंकि सरकार की तरफ से ये ओके हो गया है कि डेट टू इक्विटी कन्वर्जन उनकी तरफ से हो गया है। तो अब देखना होगा प्रमोटर्स या फिर अन्य जो इन्वेस्टर्स हैं उनकी तरफ से इंटरेस्ट कंपनी में फर्दर बनता है या नहीं।
हम्म चलिए Vodafone idea फोकस है बट आप कह रहे तिमाही दर तिमाही आधार पर कुछ ज़्यादा इंप्रूवमेंट नहीं दिखने वाले नंबर।
बिल्कुल भी बदलाव नहीं हो सकता है और यहाँ पर तो काफ़ी सरप्राइजिंग था, अभी तक जितने भी प्रीव्यूज बनाए थोड़ा सा भी चेंज इसमें बिल्कुल भी हमें नहीं देखने को मिला है।
वैसे सब्सक्राइबर लॉस तो लगातार चल रहा है इसका।
Subscriber six million net subscriber loss हम एक्सपेक्ट करके चल रहे
हम्म, उसके बावजूद नंबर स्टेबल रहेंगे।
हैं। हाँ, क्योंकि प्रीमियम प्लान्स कहीं कहीं ना कहीं उसका फायदा इनका मिलता हुआ दिखा है, इसीलिए आरपू हम कह रहे हैं कि दो से ढाई परसेंट के गेंस।
आरपू बढ़ गया। चलिए तो एक तरह से तो पॉजिटिव मांग लिया अगर 60 लाख सब्सक्राइबर्स लूज करें और फिर भी नंबर्स इनके ठीक ही रहने वाले हैं तो फिर तो बेहतर ही परफॉर्मेंस रहनी चाहिए। पर चलिए Vodafone idea बहुत चर्चित स्टॉक पिछले हफ़्ते काफ़ी एक्शन भी था इस पर।